साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है बिहार शिक्षक बहाली को लेकर और पटना हाईकोर्ट के तरफ से एक बहुत ही बड़ा जो है आदेश दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मामला जो है छठे चरण से संबंधित है। शिक्षकों की बहाली पर लगी रोक जो है हटी है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है। देख सकते हैं विभिन्न अखबारों के माध्यम से अपडेट जो है निकल के आ रही है और जो भी अपडेट निकल के आ रही है सबसे पहले इस चैनल पर आपको देखने का प्रयास करता हूं। पटना हाईकोर्ट ने शिक्षकों की बहाली पर लगी रोक को हटाया, जल्द शुरू होगी नियोजन की प्रक्रिया, जाने। ठीक है, तो ये दोस्तों छठे चरण माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन का मामला है और आज जो है कैबिनेट में बैठक है। आज जो है सातवें चरण प्राइमरी जो है बहाली का जो आने वाली है उस पर कुछ ना कुछ जो है आ सकता है। मैं ये हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकता हूँ क्योंकि शिक्षा विभाग कुछ बोलती है और कुछ करती है, इसीलिए जो है कुछ जो हंड्रेड परसेंट कहना जो है गलत हो सकता है। ठीक है, क्या कुछ आएगा उसके ऊपर जो है आप लोग को बताया जाएगा आने के बाद। तो इस अपडेट को पहले हम लोग देखते हैं। शिक्षकों की बहाली पर लगी रोक हटी। पटना हाईकोर्ट ने राज्य के माध्यमिक उच्च माध्यमिक स्कूलों में शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया से रोक हटा ली है। हाईकोर्ट के खंडपीठ ने राज्य सरकार की अपील याचिका पर सुनवाई करते हुए इसी साल 15 सितंबर को इन शिक्षकों की बहाली पर रोक लगा दी थी। सोमवार को न्यायाधीश ए अमुल्लान एवं न्यायाधीश सुनील दत्त मिश्रा की खंडपीठ ने राज्य सरकार की अपील याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि सरकार माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया को जारी रख सकती है, लेकिन इसकी बहाली अप, अपील इनकी बहाली अपील याचिका के निर्णय पर निर्भर रहेगी। राज्य सरकार की ओर से अधिवक्ता प्रियदर्शनी मात्र शरण के बहस किया। मामला मामला जो है हाई स्कूल शिक्षक नियोजन के छठे चरण से जुड़ा है। मालूम हो कि इसी साल 9 फरवरी को पटना हाईकोर्ट की एकल पीठ ने प्रीति प्रिया एवं अन्य याचिका पर सुनवाई करते हुए अपना फैसला सुनाया था। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा था कि जिन उम्मीदवारों का B S I T E T परिणाम वर्ष 2012 में प्रकाशित हुआ था और जिन्होंने खुद को बीएड के लिए नामांकित किया है, वे सत्र सोलह अठारह तक नवीनतम पाठ्यक्रम और बीएड नियुक्ति के छठे चरण के लिए आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि से पहले डिग्री के पात्र होंगे। एकल पीठ ने अपने निर्णय में यह भी कहा था कि जिन उम्मीदवारों के परिणाम 2000 परिणाम वर्ष 2012 में प्रकाशित हुए हैं, लेकिन बीएड में अपना नामांकन कराए हैं, सत्र सत्रह उन्नीस में पाठ्यक्रम के बावजूद कि उन्हें बीएड बीएड प्राप्त किया है। कटअप तिथि से पहले डिग्री पात्र नहीं होंगे, लेकिन उन्हें चयन नियुक्ति के लिए अपने मामलों पर विचार करने के लिए संबंधित प्रतिवादी से संपर्क करने की स्वतंत्रता होगी। तो यहाँ पर दोस्तों जो माध्यमिक, उच्च माध्यमिक की जो बहाली पर रोक लगी थी, उस रोक को जो है हाईकोर्ट ने जो है हटा ली है। एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है जो माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन का जो इंतज़ार कर रहे थे कि कब जो है शुरू होगी, तो वो जो दोस्तों अब जो है जल्द शुरू होने वाली है। साथ में साथ में आपको बताते चले कि आज जो है कैबिनेट में बैठक है और आज जो है सातवें चरण जो आने वाली है 2022 वो जो है पब्लिक डोमेन पर दिख सकती है। तो आज के कैबिनेट से ये पता चलेगा कि क्या कुछ हो सकता है, क्योंकि इधर जो है विपक्ष का भी जो है बहुत दबाव यहाँ पर मिल रहा है, लगातार जो है डिबेट हो रहा है सातवें चरण प्राइमरी का जो है निवाली विज्ञप्ति जो है जल्द से जल्द जारी किया जाए, उसको लेकर विपक्ष भी जो है जो है सरकार पर लगातार जो है सवाल उठा रही है। ठीक है, छठे चरण की अब यहाँ पर जो, जो छठे चरण का जो स्टे लगा था उस स्टे को जो है फ़िलहाल के लिए हट गया है, जो माध्यमिक उच्च माध्यमिक का है। अब देखने वाली बात होगी कि ये जो है कब से अब जो है शुरू होता है। जिन अभ्यर्थी का इंतज़ार था, इसका इंतज़ार की घड़ी जो है ख़त्म हो गई है। देख सकते हैं यहाँ पर पटना हाईकोर्ट ने शिक्षकों की बहाली पर रोक को हटाया है, जल्द शुरू होगा नियोजन, जाने डिटेल। पटना हाईकोर्ट ने एक महत्वपूर्ण निर्णय में राज्य के माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया पर रोक हटा लिया है। जस्टिस ए अमानुल्लाह की खंडपीठ में राज्य सरकार द्वारा अपील पर सुनवाई करते हुए सोमवार को यह जो है आदेश पारित किया गया है। ठीक है, और पटना हाईकोर्ट ने एक महत्वपूर्ण फैसला महत्वपूर्ण निर्णय में राज्य के माध्यमिक उच्च माध्यमिक स्कूलों में शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया पर रोक हटा लिया है। ठीक है, जस्टिस अमानुल्लाह की खंडपीठ में राज्य सरकार द्वारा दायर अपील सुनवाई करते हुए सोमवार को यह आदेश जो है पारित किया है। कोर्ट ने कहा है कि सरकार माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया को जारी रख सकती है, लेकिन इसकी बहाली इन अपील पर निर्णय करेगी। हाईकोर्ट ने एक अन्य पीठ 15 सितंबर 2022 बाईस को शिक्षकों की बहाली पर रोक लगा दी थी। और ये मामला जो है छठे चरण माध्यमिक उच्च माध्यमिक से है। ठीक है, तो आगे जो भी अपडेट आएगा आप लोग को देने का हम प्रयास करेंगे। और आज सातवें चरण बहाली को लेकर क्या कुछ आ सकता है उसका ऊपर जो है आप लोग को पता चल जाएगा अपडेट। कैबिनेट की बैठक जो है आज होने वाली है, क्या कुछ आएगा अपडेट आप लोग को उसके ऊपर भी अपडेट दिया जाएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में।